हेलो बच्चों, welcome back to our series concept of the day. आज हम जा रहे हैं calculus के एक प्रॉब्लम को बिना calculus हाथ लगाए सॉल्व करने। Calculus को छुएंगे भी नहीं और calculus का प्रॉब्लम बना भी देंगे। कैसे, आइए देखते हैं। अब शुरू करने के पहले बता दूं आपको कि जितने भी एनोटेशंस वगैरह जो भी मैं यहां पर भी आज भी लिख रहा हूं या जो भी क्लासेस में आपकी यूट्यूब क्लासेस में लिखता हूं, हर एनोटेशन, हर क्लास नोट्स, हर एक क्लास का डीपीपी, माइंड मैप, हर चीज आपको आपके Telegram Channel पर, हमारे टेलीग्राम, हमारे और आपके Telegram Channel पर मिल जाता है, जिसका लिंक मैंने यहाँ डाल रखा है। Instagram पर आप हमसे अगर कनेक्टेड रहना चाहें तो उम्मीद अंडरस्कोर jee को फॉलो कर लो। और उसके अलावा हमारा जो वेबसाइट है W W W dot Anand Mani dot com, उस पर हमारा पूरे मटेरियल का रिजर्वायर आप फ्री में रजिस्टर करके एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, चलो शुरू करते हैं concept of the day से। अब कहानी कुछ ऐसी है कि एक नदी बह रही है, ठीक है, ये है नदी जिसका नाम हमने दे दिया एक्स एक्सिस। ठीक है, अब यहां पर एक लड़का इस पॉइंट पे let's say two comma two पर खड़ा है और उसका एक फ्रेंड है बी जो एट कॉमा फोर पर है, और बी बेचारा थका हारा बहुत प्यासा है। उसने ए से रिक्वेस्ट किया कि भाई नदी से एक बाल्टी पानी मेरे ले लिया, एक बाल्टी छोड़ो एक गिलास ही ले आओ, प्यास लगी है। तो ए बोलता है ठीक है श्योर अभी लाता हूँ। फिर ए यहाँ से चलने के पहले सोचता है कि बी तक अगर मुझे जाना है तो क्या मैं पहले नदी के पास जाऊं और फिर यहाँ से बी के पास जाऊं, क्या ये रास्ता छोटा पड़ेगा या रास्ता छोटा पड़ेगा कि पहले बी से ठीक परपेंडिकुलर वाले पॉइंट पर पहुंच जाऊं फिर वहां से बी के पास जाऊं, या फिर बेटर रास्ता होगा कहीं बीच में कि इस पॉइंट को हमने टच किया और उसके बाद let's call this D and then D से बी के, which is the shortest path originating from two comma two going to D, uh, going to a point on the x axis, कोई भी पॉइंट हो एक्स एक्सिस पे, और फिर गोइंग टू बी। अब ट्रेडिशनली जो तरीका है इसको बनाने का, ये calculus का तरीका है ना। कैसे बनाते हैं calculus से, एकदम 30 सेकंड में फटाफट देख लें कि इस पॉइंट का नाम हमने x कॉमा जीरो दे दिया। तो पूछा गया कि भाई अगर x कॉमा जीरो को टच करते हुए हम जा रहे हैं तो हमारा डिस्टेंस क्या होगा टोटल ट्रैवल, तो A D plus D B, यही है टोटल डिस्टेंस ट्रैवल्ड। एक्स पे डिपेंड करेगा कौन सा पॉइंट है ना, तो एफ एक्स जो है वो A D plus D B होगा, जहां F X is the distance from A to B touching D, D is x comma zero, और ये हो जाएगा हम लोग का एक्स माइनस टू का स्क्वायर प्लस टू का square plus square root of x minus eight का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। और फिर f का मिनिमा हम निकालना चाहते हैं, उसके लिए हमें एक बार डिफ्रेंशिएट करके जरूर सब्सटीट्यूट करना पड़ता है, दो बार डिफ्रेंशिएट करके फिर देखना पड़ता है कि ये पॉजिटिव है, और चूंकि दो दो स्क्वायर रूट्स हैं यहाँ तो एक एक डिफ्रेंशिएशन दो differentiation, this is going to be a lengthy process. क्या कर सकते हैं अगर हम calculus में नहीं घुसना चाहें, बिना calculus के इसको सॉल्व करना चाहें? देखो एक मजेदार तरीका, ठीक है, इन सबको मिटा देते हैं, ओह नहीं सबको नहीं, सबको नहीं, इन सबको बस मिटा देते हैं, ठीक है। What we do instead is B का एक रिफ्लेक्शन पॉइंट देखते हैं यहाँ पर, इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, बगल में रख देते हैं, काम आएंगे ये, ठीक है, इसको यहाँ रख दिया। और B का रिफ्लेक्शन पॉइंट देखते हैं क्या होगा, एट कॉमा माइनस फोर होगा, ठीक है। अब इंस्टेड ऑफ मेजरिंग, uh, इस AD plus DB, I measure AD plus DC, sorry A, अरे यार, AD plus DB measure करने की जगह what I do is I measure AD plus DC, ठीक है। अब चूंकि DB is equal to DC है, ये तो रिफ्लेक्शन है, एकदम सिमेट्रिकल है, तो DB और DC इक्वल हैं, तो हम AD plus DB मेजर करें या AD plus DC मेजर करें, सेम ही बात है। AD plus DC को हम मिनिमाइज करना चाह रहे हैं। अब AD plus DC, A से कौन सा पॉइंट सबसे, कौन सा पॉइंट होगा ऐसा कि A से x एक्सिस को टच करके C तक जाना सबसे छोटा, of course the straight line joining A and C, है ना। ये जो भी पॉइंट है, this is the point that we require. यहीं से A D prime plus D prime B सबसे छोटा होगा, क्योंकि यहां से A D prime plus D prime C सबसे छोटा है। समझ रहे हो बात को? हम लोग ऊपर वाले पाथ को कैलकुलेट करने की जगह यहां और इसके बाद का रिफ्लेक्शन कैलकुलेट कर ले रहे हैं, क्योंकि दोनों इक्वल ही हैं। अब देखो इस ये कौन सा पॉइंट होगा, निकालना बहुत आसान है। जो लाइन होगा, straight line going from A to C is of course y minus two by x minus two is equal to eight sorry minus four minus two by eight minus two, है ना, जो कि minus six by six minus one आता है। So the equation of the line is x minus two, ये हो गया x plus y is equal to four. तो अब हमें निकालना है कि d के कोऑर्डिनेट्स क्या है। D चूंकि x एक्सिस पर लाई करता है, just put y is equal to zero, है ना, तो x is equal to four. तो फोर कॉमा जीरो वो पॉइंट होगा y एक्सिस पर या उस नदी पर जहां पर a को जाना चाहिए पानी भरने, और उसके बाद अपने दोस्त b तक जाना चाहिए if he wants to minimize the distance traveled and hence, uh, if he wants to minimize the time taken, अगर वो कांस्टेंट स्पीड से चल रहा हो तो। चलो दूसरे पेज की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी। पसंद आया अगर आपको लाइक करके बताओ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, सबको मजा आएगा। और ऐसे बहुत सारे वीडियोस आगे आने वाले हैं, सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकॉन दबा दो ताकि कोई भी ऐसा वीडियो जो मैं बनाऊं वो आपसे मिस ना हो।